तो हमारे पास है आज का common mistake number one, its versus ITS. अब एक ITS I T S as it is ही लिखा गया है और एक लिखा जाता है आई टी अपोस्ट्रोफी एस। अब दोनों में फर्क क्या है? ये वाला जो इट्स है ये एक प्रोनाउन है, राइट? मतलब कोई नॉन लिविंग थिंग को रिप्रेजेंट करने के लिए यूज करते हैं। जैसे किसी लड़के को बताने के लिए हम ही का इस्तेमाल करते हैं, वैसे ही कोई नॉन लिविंग थिंग को बताने के लिए हम इट का इस्तेमाल करते हैं, एंड वहीं से डराइव हुआ ITS. ITS with an apostrophe S ये एक कॉन्ट्रैक्शन है। जैसे कई बार हम क्या करते हैं, डू नॉट को हम डोंट लिख देते हैं, तो सिमिलर वे में राइट इट इज को या इट हैज को हम इट्स लिख देते हैं। तो ये एक प्रोनाउन है जो कि एक पोजेशन बताता है, मतलब जैसे कि ये मार्कर मेरा है तो ये मेरे होने की क्या है, पोजेशन को रिप्रेजेंट करता है। तो एग्जाम्पल है इट्स माय पेन, राइट। तो यहाँ पे मैं कॉन्ट्रैक्शन फॉर्म नहीं यूज करूंगा, बट यहाँ पे मैं ये बताना चाहता हूँ ये एक बहुत खूबसूरत पेन है, तो मैं क्या बोलूंगा, इट्स अ ब्यूटीफुल पेन, जहां पे इट्स का कंट्रैक्शन फॉर्म यूज किया गया इट इज के लिए।